यह वकार्जव का शकल देखते ही जोडियक साइन कैसे गेस कर लेता है यह हम आपको दिखाएंगे लेकिन कहान ही वहीं से शुरू करते हैं जान लाइस टाइम खत्म हुई टीवी लॉग में मेरे अजीज दोस्तों उमीद करता हूँ जो भी हालात आपकी जिंदगी में चल रहे होंगे लेकिन अल्ला के हुकम से दिल और दिमाग आपका बिलकुल लशपश होगा मैं हूँ वकार्जव का लाशहूरी यानि सबकॉंशस आपकी खिदमत में हाजिर सैन फ्रसिस्को में य रोकेट सायंस नहीं भाई मैं एक नार्मल सा इनसा हूँ अच्छ तो नार्मल ऐशयुफ अश्रफन मखलूकात ऐसी होती है के हो सांप को किसीया कर रही होती है पर फे को करी हो ती हमारे ऊपर में उपर से गुजर बंदासे speculation o you do not know what is a लुदधर let me show you दो बजरे क्या किया जाए समझ नहीं आ रहा ऐसा क्या करे कि टाइम कटता जाए कटता जाए स्नैप चैट कर ली जाए वर्चुल ठक टुक ठक टुक के इरादे नजर आ रहे हैं इसके तो स्नैप चैट स्टार साइन गी बात पूछ ले आपने अपना एप्टिट्यूट टेस्ट और मुश्किल कर दिया है ताकि ऐसे लोग दुबारा ना आ जाए सुबाह इतनी एहम प्रेजेंटेशन है और इसके मिशन चेक कर ले स्टार साइन की बात पूछ ले या पर पूछें कैसी लग रही हैं आप मतलब आपने क्यों देखना है दूसरों की बीबी बेहने कैसी लग रही है टाइम किल करने ना क्या करें टाइम किल करने के लिए कुछ तो करना पूछता है ताइम का तो पता नहीं लेकिन इन बातों के वज़ए से तू जरूर किल हो जाएगा कभी कभी ये शक्स मुझे पिच्छल पैरी लगता है ओ आपको पिच्छल पैरी का नहीं पता चलें विडियो के एंड में दिखा दूँगा पिच्छल पैरी क्या होता है अभी के लिए उपर वाले से मैं ये दूआ मांग रहा हूँ या तो इसका वेगस का आज का ट्रिप कैंसल हो जाए या फिर वेगस जाते इसके मोबाइल फोन खो जाए क्योंकि वहाँ जाकर वी लॉग के चक्कर में जो नाजेबा फोटेज ये रिकॉर्ड करने वाला है मैं आपको क्या बताओ इतना अच्छा इमिज चल रहा होता है लोग तारीफ कर रहे होते एक दम अपने इमिज का गला घोटने के लिए फोटेज खुद अपलोड कर देता है ये कैसा इंसान है फिर बोलता है लोग मुझसे नफरत क्यों करते हैं लेकिन ये सुबह सुबह अभी क्यों जा रहा है इतनी जल्दी इसका तो सेशन बहुत एंड में कॉन्फरेंस में यार बाल जो है वो मेरे कभी सही ही बनते हैं इस किसी किसी भी बाइज है अजी बेव आईजी है बाई जान को क्यूड बनने का बहुत शौक है लेकिन इस शकल पर पॉसिबल नहीं चार पॉंच हॉल होते हैं जब भी कोई ऐसी कॉन्फरेंस हो रही होती है अजी मेरी कुछ नसीब है कि में हॉल में मुझे उन्होंने रखकर के साथ पहले डिसकेशन में आप अपने प्रोजेक्ट की भी बात करेंगे टैन अप के लिए भाई जान बहुत मार रहा है तेंक यू टैन अप हमारा प्रोजेक्ट यह सारे स्टॉल है यह सब इसलिए होते हैं कि कम्यूनिटी बिल्ड करनी होती है अरे लो दड़ इंसान सही तरह बता यह लोग यहां पर नेट वर्किंग के लिए और इन्वेस्टर्स को इंप्रेस करने के लिए स्टॉल लगा के बैठे हैं जो वक्कार जका सहाब को इसलिए नहीं लगाना पड़ा क्योंकि इनके काम से इंप्रेस होके इनको वैसे ही स्पीकर के तौर पे बुला लिया गया है यहां पर उसको मेन स्टेज पर एक पैनल डिसकेशन में बुलाया गया नहीं यार यह क्या बात हुई स्मार्ट वक्कार जका काम के टाइम एक तोब चीज बन जाता है यही वज़ाए कि चिचोरों होने के बाब जो भाई तरकी करता जा रहा है यह शक्त दो सामने नजर आ रहा है यह मल्टाय बिलियनेर है बाई के मोजे भी बिटकोईन के है बाई की टाइ भी बिटकोईन के है अंदर ना जाने क्या-क्या बिटकोईन का होगा टिम ड्रैपर इसलिए बहुत मशूर है क्योंकि कुछ साल पहले इस बाई बिटकोईन में लिटकोईन के है Bitcoin वहां तक जाएगा के नहीं जाएगा लेकिन इसी स्टेज पर वक्कार जखाभी पूर जोश अंदाज में नजर आएंगे Liberty endorsement no matter they are in holographic face no matter on their facebook they will get you investor they will get you the reach the reach is important so now as a content creator I recommend everyone that we all have the knowledge we all have the teams I guess अच्छा भई ठीक है ना यार तैयारी करके आये वे ओ बड़े बड़े इंडस्ट्री के लोगों को इंप्रेस कर दिया है जो लोग देखना चाते हैं इससे लोग किस तरह इंप्रेस होके तालिया बजा रहे थे इस conference का नाम YouTube पर सर्च करें और वहां जाके देख लिए लेकिन यहां इतनी लबी बात बताने से बेतर है जो वहां वकार जाका ने आदे घंटे में तकरीर की है मैं आपको पांच मिर्ट में बताने की कोशिश करता हूँ कि टैन अप है क्या और इससे आपका फाइदा कैसे हो सकता है टैनप की यह जो टीम आपको नज़र आ रही है यह इस बात का सबूत है कि वकार जाका दुनिया में जहां भी जाता है उसका सिरफ एक ही मकसद होता है कि पाकिस्तानी टैलेंटिड लोगों को जएद सदा प्रमोट किया जाए क्योंकि यह तमाम वो लोग है जो ने ब्लॉक पारे में चाहिए वो बिट कोईन है या अभी वो बिलकुल नए है वो कुछ नहीं पता तो वो कहीं कॉल करकर यह समझ सकें किस तरह इंवस्मेंट करनी है हमें कैश आउट किस तरह करना है यानि सबसे बड़ा मसला यह था क्रिप्टो में कि कोई शकूर कोई कदूस कोई सा दूसरी अहम चीज है कि जिसके पास भी एक कोईन होगा तो समझ लें आपके पास एक रसीद आ गई जैसे बहरिया टाउन की एक रसीद आ जाती थी उसके बाद कुरांदाजी होती थी और अगर जिसका भी प्लॉट निकलता है वो बाकी किस्ते देकर वो प्लॉट ले ले या वो रसीद आगे बेज़कर डबल डबल पैसे का मारा होता था जैनी टैनप कोईन जिसके पास भी होगा वो वकार जगा की प्रॉपरटी जहां दुनिया का पहला ब्लॉट चेन प्लाजा बनाने की प्लैनिंग हो रही है उसका हिस्सेदार बन सकता है यह इन्फरमिशन स का हिस्सा बन जाते हैं आपको 2000 टैनप कोईन मिलेंगे जिसको आप डिसंबर में एक्सचेंज पर जाके ट्रेडिंग कर सकते हैं आपने सीमिल पर यह जुरूर बताना है कि आप पाकिस्तानी बैंक अकाउंट में 500 डॉलर इंवेस्ट करना चाते हैं यॉरप के बैंक अकाउ आपने मिसाल के तौर पे दो हजार कोईन खरीदे हैं तो दिसंबर तक उनकी कॉंटिटी ट्रिपल हो चुकी होगी यानि उस वक्त जो भी वैलियो लेकिन कॉईन की कॉंटिटी क्योंके ज्यादा हो गई होगी इसलिए कुछ ना कुछ फायदा आपको जरूर मिल रहा होगा एक मिनट ठेरिये वकारजगा और वकारजगा का ये प्रोजेक्ट स्कैम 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 ये खुबसरत आवाज दूसरे टाइप की पाकिस्तानी की है जिसने ये इंफरमिशन सुन ली है और अब वो अपने सारे काम छोड़ कर एनालिसिस करेगा वकारजगा को एक्सपोस्ड एक्सपोस्ड करेगा ये वोही नन्ने मासूम से लोग है जब वकारजगा बर्मा गया तो इन्होंने का नहीं ये तो थाइलेंड में जब वकारजगा सीरिया गया तो नहीं उन्होंने का ये तो वेकस में रंग रल्या मना रहा है ये वोही लोग है जो कहते हैं ये बचपन आज दे दी जाए 2015 से वक्कार जका ने बर्मा सीरिया जाना शुरू किया और आज भी इंडी गोगो वेबसाइट पर सारा डेटा पड़ा है कि कितनी चैरिटी जमा हुई ख्याल रहे कि जिसने चैरिटी दी उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन जिसने एक टका ने दिया वो हमेशा ये तस्वीरे पोस्ट करता नजर आएगा मार्च 2015 में जो वक्कार जका ने वेगस पूल पार्टी की पिक्चर अपने फेस्बूक पे अपलोड की असल में वो जोलाई 2015 में बर्मा से जो चैरिटी जमा की उसको बैक टू दा फीचर की गाड़ी में बैटके वो आया और फिर पार्टी की उसने 2014 की पिक्चर उठाएगा लगाएगा और दिखाएगा कि ये जो फस्ट क्लास में वक्कार जका ने जाना शुरू किया माल दीब्स में ये भी सारा बर्मा से जमा का पैसा है जो उसको चैरिटी में मिला अबिखाईगा और डूक्र कदीर साब ने वक्कार जाका को ये बार्ड इसी बात प्र दिए कि वक्कार जाका हान अप कर गया है और इस charity से वकार जगाने ये 4700 स्कॉयर यार्ड प्लाजा खरीदा जिसके नीचे 100 दुकाने है छे फ्लोर इसके बना सकते हैं ये तमाम इसी charity के पैसे से तो आया होगा है ना और इस building से जो rental income आती है वो तो source of income वकार की होगी नहीं हाँ भाई माल या ये building वकार जगा की है ल 37 पाकिस्तानी बिल्कुल आपको ये नहीं point out करेंगे कि यहां पताने का मकसद ये है कि जिसके पास जितने 10 up coin होगे उसके पास voting right होगा कि ये blockchain plaza कैसे बनना चाहिए उसके पास voting rights होगे कि यहां की construction कैसी होनी चाहिए ये building सिर्फ एक project है 10 up coin का ये याद रखें कि 10 up अभी initial stage पे है और उसमें जो भी investment करता है उसका फाइदा तो होता है लेकिन सबर करना पड़ता है अगर सबर नहीं है तो फिर investment ना कीजेगा और अगर आपका कोई और दूसरा सवाल है तो 10 up.io पे जाए इनके social media platforms को join करे टेलीग्राम के उपर इनकी team मौजूद है वहां जो सवाल करना है आप कर लें लेकिन मैं जानता हूं कि वकार्जका से नफरत करने वाले अब तयार हो जाएंगे और फॉर रहां ये लिखना शुरू कर देंगे भाई वाइट पेपर जो जानती है उसमें तो यह दो बातों का जिकर ही नहीं है यह नहीं समझेंगे कि वहां यह लिख और डैश कोईन का तो दो दफा नाम चेंज हुआ एक दफा डारक कोईन और फिर एकस कोईन इसी तरह नियो कोईन का नाम पहले अंट शेर था वी कोईन में जिसने इंवेस्मेंट की उसको 10 अप कोईन मिलना शुरू हो गए जो इंवेस्मेंट कर रहे है उसको कोई जो पाकिस्तानी है इनकी टांग खींच रहें क्या ये सब फ्रॉड हैं। फिर कुछ नीम हकीम साइसदान आएंगे और आपके सामने अपनी वीडियो में दुनिया का सबसे एहम राज बताएंगे कि टैनप कॉइन असल में पिविक्स कॉइन का फोर्क है और फोर्क करना किसी कॉइन को तो जनाबिल जबर होता है। पिविक्स कोईण वालों को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो वकार जखा के पोस्ट लाइक कर रहे हैं और पिविक्स कोईण वाले वकार जखा के टैनप कोईण के साइन बनाते वे नजर आएंगे लेकिन ये सब तो धोका है इसके बाद आइंस्टाइन की पाकिस्तानी नामालूम ओलादें आ जाएंगी और वो बोलेंगी कि थीरी आफ क्रिप्टो एविलुशन कुछ नहीं होता पिविक्स कोईन तो खुद डैश कोईन का फोर्क है और डैश कोईन बिटकोईन का फोर्क है यह सारे क्रिप्टो करंसी जो है न यह बहुत बड़ा फ्रॉड है यह सारे बाट्स को यूज करके ट्रेडिंग खुद ही करते हैं और अपने पैसे खेचे जा रहे हैं अच्छा यह वही आइंस्टाइन की नामालूम ओलादे हैं पाकिस्तान में गूमरी जो के XRP को Ripple समझती है तो जो मेरे भाई Ripple और XRP का फरक नहीं समझ पाता डैश और डैश कोईन का फरक समझ नहीं पाता वो क्रिप्टो में हमेशा यही कहेगा यह फ्रॉड है मेरा पैसा डूप गया इसी तरह 10-up एक कंपनी है जो अपनी एक प्रोडक्ट लाँच कर रही है जो क्रिप्टो करंसी है जिसके पास वो क्रिप्टो करंसी होगी उसके पास यह अथोरिटी होगी कि वो अपने आइडिया सम्मिट कर सकता है और जितने नए आइडियाज कोई लेकर आ रहा होगा हमारी कंपनी में उसके उपर वोटिंग करेगा कि इस आइडिया को होना चाहिए या नहीं होना चाहिए वो आइडियाज ग्रो करेंगे उसकी वज़ा से सबकी तरकी होगी यह सिरफ एक कोईन नहीं है मेरे भाई जिसको अकेले वकार जका ने बैटके कोडिंग कर ली और लॉंच करके आपके पैसे हडब करके भागना चाहता है जो पैसे आपके तरफ से आएंगे वो इन लोगों म बनाता उस वेबसाइट पर अपने आपको शोनी करता जिस पर लिखा होता कि 40% प्रॉफिट आपको मंतली मिलेगा बिट करेट की तरह और थोड़े रिसे बाद आपके पैसे लेके बाग जाता अपने आपको एक बंदा खुद सामने दिखा रहा है पूरी टीम पाकिस्तान नए इंजिनिर्स को और मौका मिलेगा ये सब करने का मकसद जही हो सकता है वकार जका इलुमनाटी नाटी नाटी पाकिस्तानियों रुकना नहीं है वकार जका से पूरी नफ्रत करनी है वकार जका के बारे में वीडियो डालनी है कमान डालो ऐसी एसी वीडियो के वकार जक लेकिन टांगी चिने जो पहले वकार्जागा को वेगस में छी चोर पंतो करने दो क्योंकि इसके दोस्त वलीद की साल गिरा है जिसके लिए स्पेशली ये वेगस पहुंच कया है लड़कीया किसी मिलती जाय लड़कीया ये वक्कार जगा के बहुत ही खास दोस्त है दुनिया में वक्कार जगा अगर कहीं ही मिलेगा तो इन लोगों के पास मिलेगा अब वक्त है वेगस की मस्तियां दिखाने का लेकिन उससे पहले आपको मिलवाते हैं वक्कार जगा के दोस्तों से ये है सैफ खान जो वक्कार जगा के परोसी भी है नेवल हाउसिंग जमजमा पे और इसके साथ साथ टुमोरो लेंड से लेके अल्टरा म्यूजिक तक हमेशा इनके हमदम रहते हैं इनका आगे इंट्रो अभी नहीं दे सकते हैं ये है अहमद मुख्तार जो वक्कार जगा की एक्स्ट्रा केर करते हैं लेकिन क्या आप कैस कर सकते हैं कि वेगस की ट्रिप में ये इन में से किसका अंगुठा तोड़ने वाले हैं ये है अरसलान जो अपनी बीवी से सच्चा प्यार करते हैं इतना प्यार करते है कि कभी किसी मर्द को भी नजर उठा के वेगस में नहीं देखा लेकिन क्या इस दफ़ा इनकी नियत बहके की पूल में जाने के बाद और अब मिलते हैं साल गिरा बॉय इंतिहाई खुश अखलाग वलीद मुखतार से जो सिर्फ इस तहावत पे बिलीव करते हैं जो कहता है वो ही होता है अब इन सब के साथ वक्रजका वेगस में क्या मस्तियां करने वाला है लेकिन उससे पहले आप सब की राये चाहिए मुझे कमेंट्स में क्या आप लोग ये देखना चाते हैं बताएं इसके बारे में खाकान भाई वाकम के आपड़ वकार जखा आपको एपल की सेर भी करा सकता है वकार जखा गूगल के उन हिस्सों में गया जहांकि शायद फुटिज पहले ना देखी हो आपने क्या आप वो देखना चाहते हैं या फिर जब से था मैं इनमाई वॉकर पीता था मैं जॉनी वॉकर पीने से मुझे कोई न रोके क्या हूँ किसी के पाप कनोकर पाप कनोकर पाप कनोकर पाप कनोकर जुमपादी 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 लेकिन अगर आपको ये लाशोरी सबकॉंशन्स का फॉर्मिट पसंद आ रहा है और आपको थोड़ी सी भी इंफोटेंवन मिली है तो वीडियो को शेर ज़रूर कीजेगा और अपने कमेंट से बताएगा कि नेक्स वीडियो में आप वेगस की मुस्दियां देखना चाहते है या नए ही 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 ओ हाँ एक चीस तो रह गई पिचल पहरी